मूवी की शुरुआत एक आदमी से की जाती है जो अभी सोकर उठा था। इसका नाम Seth होता है। Seth अकेला रहा करता था क्योंकि उसकी फैमिली में कोई भी नहीं था। Seth एक एनिमल कंट्रोल डिपार्टमेंट में काम किया करता था और जानवरों से इसकी दोस्ती थी। ये इन्हीं से बात किया करता था क्योंकि यही इसके दोस्त थे और यही इसका डेली रूटीन था। एक दिन Seth अपना काम खत्म करके बस से अपने घर जा रहा था, तभी इसकी नजर एक लड़की पर पड़ती है। वो बड़ी खूबसूरत दिख रही थी। Seth उसके पास जाता है, उससे हाय हेलो करता है, लेकिन वो लड़की इसे जरा सा भी नहीं पहचानती। Seth उसे बताता है कि मैं तुम्हें पहचानता हूँ, तुम्हारा नाम हॉली है और हम हाई स्कूल के अंदर साथ पढ़ा करते थे। लेकिन हॉली को Seth बिल्कुल भी याद नहीं था। हॉली के पास एक डायरी होती है जिसके बारे में Seth पूछता है। वो बताती है कि मैं इसके अंदर अपने जर्नल्स लिखती हूँ, यानी कि डेली रूटीन टाइप। इसी दौरान Seth के दिल में हॉली के लिए फीलिंग्स आ जाती हैं और वो मन ही मन उसको प्यार करने लग जाता है और इसीलिए वो उसे कॉफी ऑफर करता है, लेकिन हॉली उसे मना कर देती है। हॉली उसे कहती है कि मैं एक रेस्टोरेंट में काम करती हूँ और मेरा ऑलरेडी बॉयफ्रेंड है। कुछ ही देर में हम देखते हैं कि हॉली का स्टॉप आ जाता है। वो वहां पर उतर जाती है और Seth की बात पूरा होने से पहले ही वो उसे वहां से छोड़कर चली जाती है, जिसकी वजह से वो थोड़ा सा सैड हो जाता है। वो अपने घर पर आता है और सोशल मीडिया पर हॉली को सर्च करने लग जाता है। हॉली सोशल नेटवर्किंग साइट्स पर अवेलेबल होती है, जिसकी वजह से वो उसकी पर्सनल इंफॉर्मेशन नोट डाउन कर लेता है। डेली रूटीन की तरह वो अपने ऑफिस जाता है, जहां पर वो अपने को वर्कर सिक्योरिटी गार्ड नेट से पूछता है कि यार लड़कियों को किस तरह से हम इम्प्रेस करें। तभी नेट उसे बड़ी कॉन्फिडेंटली कहता है कि हमेशा कॉन्फिडेंट रहो क्योंकि लड़कियां इसी चीज को लाइक करती हैं। तभी वहां पर वेटरनरी डॉक्टर होती है, वो नेट से एक डॉग लाने के लिए कहती है जो कि जर्मन शेफर्ड होता है। दरअसल Seth को इससे बहुत ज्यादा लगाव था। वो काफी टाइम से बीमार चल रहा था, जिसकी वजह से डॉक्टर्स उसे अपनी क्लिनिक में लाने को कहते हैं। उसकी बीमारी का ना इलाज होने की वजह से डॉक्टर उसे एक पॉइजन इंजेक्शन लगाने वाले थे, जिसकी वजह से Seth बहुत ज्यादा उदास हो गया था। Seth उन डॉक्टर से उस डॉग को रखने के लिए कहता है, जिसकी वजह से डॉक्टर कहते हैं कि अगर तुम लेकर जाना चाहते हो तो तुम लेकर जा सकते हो। लेकिन Seth कुछ सोचता है, वो अकेला रहता था और उसका खर्चा नहीं उठा पाएगा, जिसकी वजह से वो खामोश हो जाता है और डॉक्टर्स उसे वो जहर का इंजेक्शन लगा देते हैं। उसकी वहां पर मौत हो जाती है। इसके बाद Seth को ही उसकी बॉडी को जलाने के लिए दे दिया जाता है, जिसकी वजह से वो बहुत सैड हो जाता है। Seth उस जर्मन शेफर्ड को जलाकर आ ही रहा होता है, उसे एक दरवाजा दिखाई देता है जो कि एक बेसमेंट में जाता है। वो कमरा बहुत ही ज्यादा सीक्रेट था, वो एक बेसमेंट था। Seth वहां से चला जाता है और अपने घर पर आने के बाद वो दोबारा से हॉली के ऊपर रिसर्च करता है, जहां से उसको ये भी पता लग जाता है कि हॉली कहां पर जॉब करती है। इसके बाद Seth हॉली की पसंद और नापसंद के बारे में जान जाता है, उसे एक डायरी में लिख लेता है। अगले दिन Seth हॉली के उसी रेस्टोरेंट में जाता है जहां पर वो जॉब कर रही होती है। वहां पर उसकी मुलाकात होती है, लेकिन हॉली उसको इस बार भी पहचानने से इनकार कर देती है। इसके बाद Seth उसे अपने साथ म्यूजिक कॉन्सर्ट में ले जाने के लिए कहता है, जिसकी वजह से हॉली नाराज हो जाती है और वहां से चली जाती है। शाम को जॉब के बाद हॉली अपने घर जा रही होती है, तभी उसको एहसास होता है कि कोई उसका पीछा कर रहा है। ये कोई और नहीं बल्कि Seth ही था। हॉली अपने घर पहुंच जाती है और वहां पर उसकी बेस्ट फ्रेंड भी होती है। वो घर पहुंचने के बाद वो उस बेस्ट फ्रेंड को अपनी सारी बातें बताती है। इसी दौरान हॉली को उसके बॉयफ्रेंड की कॉल आती है जो कि नशे में होता है। वो उसे बुरा भला बोल रहा होता है, जिसकी वजह से हॉली फोन डिस्कनेक्ट कर देती है और वापस से अपनी बेस्ट फ्रेंड से बात करना शुरू कर देती है। अगले दिन हॉली अपने रेस्टोरेंट में जाती है, जहां पर उसे बहुत सारे रोजेस गिफ्ट किए हुए होते हैं। वो सोचती है कि शायद उसके बॉयफ्रेंड ने ही ये सारे रोजेस उसको मनाने के लिए भेजे हैं। वो अपनी जॉब फिनिश करने के बाद एरिक से मिलने जाती है, जो कि एक बार में काम कर रहा होता है। हॉली उससे उन रोजेस के बारे में थैंक्स कहती है, लेकिन वो कहता है कि मैंने तो ऐसा कुछ भी नहीं भेजा, जिसकी वजह से हॉली समझ जाती है कि एरिक ने नहीं बल्कि किसी और ने भेजे हैं। तभी Seth भी उसका पीछा करता हुआ उस रेस्टोरेंट तक आ जाता है और जहां पर Seth हॉली को डेट पे ले जाने के लिए कहता है और वो एक्सेप्ट करता है कि मैंने ही वो रोजेस तुम्हारे रेस्टोरेंट में भिजवाए थे। ये सुनने के बाद हॉली को बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है, जिसकी वजह से उसका बॉयफ्रेंड Seth को बहुत बुरी तरह से मारता है। Seth जख्मी हालत में फ्लोर पर गिर जाता है, जहां पर उसे हॉली की वो डायरी मिलती है जिसमें वो अपने जर्नल मेंटेन करती है। इसके बाद वो अपने घर आ जाता है, जहां पर वो हॉली की डायरी को बड़े आराम से पढ़ रहा होता है, जिसकी वजह से उसे हॉली के बारे में बहुत सारी चीजें पता लग जाती हैं। इसी डायरी की वजह से Seth को हॉली के बारे में एक ऐसा सीक्रेट पता लग जाता है जो कि हमें इस मूवी के एंड में पता लगेगा। अगले दिन रोज की तरह Seth अपने ऑफिस जाता है और उस बेसमेंट के अंदर जाता है और वहां पर जाने के बाद वो एक इंटरनेट पर रिसर्च करता है, जिसकी वजह से उस बेसमेंट के अंदर Seth एक बड़ा सा पिंजरा तैयार करता है और इसके बाद वो वहां से जानवरों को पैरालाइज करने वाला एक इंजेक्शन चुरा लेता है। घर जाने के बाद ये इस इंजेक्शन को अपने ऊपर ट्राई करता है कि ये कितनी देर के लिए काम करता है, जिसकी वजह से वो थोड़ी देर के लिए पैरालाइज हो जाता है। अगली रात को Seth हॉली का उसके घर से पीछा करना शुरू कर देता है। हॉली अपने घर पर पहुंच जाती है और वो देखती है कि वो वहां पर अकेली है। Seth किसी तरह से मौका पा लेता है और चोरों की तरह से हॉली के घर में घुस जाता है और मौका पाते ही Seth उसको वो पैरालाइज वाला इंजेक्शन लगा देता है। अगले दिन Seth हॉली को एक बड़े से बॉक्स में डालता है और अपने ऑफिस ले जाता है। हॉली को Seth उसी पिंजरे में बंद करने वाला था, लेकिन जाते वक्त सिक्योरिटी गार्ड उसको रोक लेता है। वो उससे उस बॉक्स के बारे में पूछता है, लेकिन Seth किसी तरह से उसे बातों में उलझाकर उसे बेसमेंट में ले जाता है। वो उसे बेसमेंट के अंदर उस पिंजरे में बंद कर देता है। हॉली को थोड़े समय के बाद होश आता है और अपने आप को एक बड़े से पिंजरे में बंद पाती है। वो अपने आप को उस पिंजरे से निकालने की सारी कोशिशें करती है, जिसकी वजह से उसका एक नाखून भी निकल जाता है। वो दर्द से बहुत ज्यादा चिल्लाती है और अपने आप को वहां से निकालने की कोशिश करती है, लेकिन बेसमेंट में होने की वजह से और चारों तरफ जानवरों की आवाजों से उसकी आवाज दब जाती है। उसे पूरी रात उसी पिंजरे में, उसी बेसमेंट के अंदर बितानी पड़ जाती है। अगले दिन Seth वहां पर उस पिंजरे के पास आता है और हॉली को एक टॉयलेट पॉट और कुछ खाना देता है। इसी दौरान Seth हॉली को अपना नाम याद दिलाता है, क्योंकि हॉली ने उसका नाम जानने की कभी कोशिश ही नहीं की थी। उसके बाद Seth वहां की लाइट्स बंद करके वहां से चला जाता है। इसके बाद से Seth दो तीन दिन तक हॉली से नहीं मिलता और जब उसके बाद वो हॉली से मिलने जाता है तो वो देखता है कि हॉली की हालत बहुत ज्यादा खराब है। वो भूख प्यास से बहुत ज्यादा कमजोर हो चुकी है। Seth उसे पानी पिलाता है और उसे थोड़ा सा खाना खाने के लिए देता है। इसके बाद वो यहाँ से जाने लग जाता है।
ये देखकर हॉली उसे रोकने की कोशिश करती है, लेकिन Seth बिल्कुल भी नहीं रुकता। इसके बाद वो यहाँ से चला जाता है। वो उस बेसमेंट के अंदर पूरी तरह से अकेली थी। उसे अपनी फ्रेंड क्लेयर नजर आती है। असल में वो वहाँ पर थी ही नहीं, ये सिर्फ हॉली का इल्यूजन था। कुछ देर बाद हॉली को नेचर कॉल आती है, जिसकी वजह से वो Seth का दिया हुआ टॉयलेट पॉट इस्तेमाल करती है। इसी दौरान वहां पर हॉली के पास एक चूहा आ जाता है, जिसे वो पैर से कुचल कुचल कर मार देती है। अगले दिन Seth वहां पर हॉली से मिलने के लिए आता है। हॉली उससे पूछती है कि क्या तुम मुझे मारना चाहते हो? Seth कहता है कि मैं तुम्हें मारना नहीं चाहता, लेकिन अगर वक्त ऐसा आया कि तुम्हें मारना पड़े तो मैं बिल्कुल भी झिझकूंगा नहीं। इसके बाद Seth हॉली से कहता है कि मुझे देखते ही तुमसे प्यार हो गया था और मैं तुम्हें यहाँ पर मारने के लिए नहीं बल्कि बचाने के लिए लाया हूँ। Seth बेसमेंट रूम से निकल रहा होता है, तभी वहां पर उसका दोस्त सिक्योरिटी गार्ड आ जाता है। वो Seth से बेसमेंट में जाने की वजह पूछता है, लेकिन Seth वहां से बहाना बनाकर चला जाता है। Seth नेक्स्ट मॉर्निंग हॉली के पास आता है और उसे उसकी वहां पर वो रेड वाली डायरी दिखाता है जिसमें उसकी सारी पर्सनल बातें लिखी हुई थी। Seth हॉली से उसकी फ्रेंड क्लेयर के बारे में पूछती है तो हॉली कहती है कि मैं उसके बारे में कुछ भी नहीं जानती, लेकिन Seth उससे कहता है कि मैंने तुम्हें उससे बात करते हुए सुन लिया है। Seth को थोड़ा सा डर होता है कि वो वहां पर बेसमेंट के अंदर अकेली है, लेकिन वहां से दो लोगों की आवाजें किस तरह से आ रही है। इसके बाद Seth उससे पूछता है कि क्लेयर वाकई में यहाँ पर है? हॉली कहती है नहीं। इसी के साथ साथ वो Seth के पीछे अपनी फ्रेंड क्लेयर को देखती है। इसके बाद Seth हॉली से कहता है कि तुम मेंटली डिस्टर्ब हो, क्लेयर नाम की कोई लड़की ही नहीं है, ये सिर्फ तुम्हारे दिमाग का वहम है। इसके बाद Seth हॉली को उसी की डायरी का एक किस्सा बताता है जो कि क्लेयर के बारे में था। दरअसल कुछ टाइम पहले हॉली और एरिक की एंगेजमेंट हो चुकी थी। तभी कुछ टाइम बाद हॉली को एरिक के ईमेल से पता लगता है कि उसकी बेस्ट फ्रेंड क्लेयर उसके मंगेतर के साथ डेटिंग कर रही है। एक दिन हॉली और क्लेयर कार में जा रहे होते हैं, जहां पर क्लेयर ये बात एक्सेप्ट कर लेती है। ये सुनने के बाद हॉली अपनी कार की स्पीड तेज कर लेती है, जिसकी वजह से उनका एक्सीडेंट हो जाता है, जिसमें हॉली तो बच जाती है लेकिन उसकी बेस्ट फ्रेंड को काफी चोट आती है। ये देखने के बाद हॉली वहीं कांच का टुकड़ा उठाकर उसकी आंख में घुसा देती है, जिसकी वजह से उसकी डेथ हो जाती है। इस किस्से के बाद हॉली Seth को बताती है कि मैं एक राइटर हूँ और जो भी मेरे जर्नल के अंदर लिखा हुआ है वो सिर्फ फैंटेसी स्टोरीज हैं, ये रियल में नहीं है। ये सुनने के बाद Seth कहता है कि मुझे भी यही लगा था, इसी वजह से मैं क्लेयर की जानकारी लेने के लिए पुलिस स्टेशन गया था और वहां पर मुझे पता लगा कि वो वाकई में एक एक्सीडेंट के अंदर मर चुकी है। दरअसल हॉली को किडनैप करने से पहले Seth ने इसका काफी दिन तक पीछा किया था, जिसकी वजह से इसे मालूम पड़ा कि हॉली की वजह से काफी लोगों की जान जा चुकी है। और ये सारी चीजें उसने अपनी डायरी में लिखी थी, जिसके अंदर ये भी लिखा था उसने काफी लोगों को जिंदा जलाया है, काफी लोगों को गला दबा करके उनकी हत्या कर दी है। तभी Seth हॉली से कहता है कि मैं तुम्हें यहाँ पर इसलिए लेकर आया हूँ ताकि तुम और लोगों की जानें ना ले सको और इसी के साथ साथ तुम दुनिया वालों और पुलिस से भी बच सकती हो। इतना कहने के बाद Seth वहां से जाने लग जाता है। नेक्स्ट मॉर्निंग Seth फिर उस बेसमेंट में हॉली के पास आता है, जहां पर उसे उसके बिहेवियर के अंदर काफी चेंजेस नजर आते हैं। वो अपनी बॉडी को क्लीन कर रही होती है। Seth हॉली से वापस से उन मर्डर्स के बारे में पूछता है, लेकिन हॉली Seth का ध्यान भटका देती है, डिस्ट्रैक्ट कर देती है और अपने सर को जोर जोर से पिंजरे पे मारना शुरू कर देती है, जिसकी वजह से उसे काफी चोट आती है और वो बेहोश हो जाती है। इसी के साथ साथ Seth ने उसे काफी दिनों से खाने के लिए कुछ भी नहीं दिया था। हॉली को होश आता है और वो Seth से कुछ खाने के लिए मांगती है, लेकिन Seth मना कर देता है। Seth वहां से जाने लग जाता है, लेकिन तभी हॉली उससे बहुत प्यार से बातें करना शुरू कर देती है, उससे फ्लर्ट करना शुरू कर देती है, जिसकी वजह से Seth उसके लिए खाने के लिए कुछ लेने जा रहा होता है। लेकिन तभी सिक्योरिटी गार्ड की नजर Seth के ऊपर पड़ जाती है, जो कि बेसमेंट वाले रास्ते से निकल रहा था। उसको थोड़ा सा शक होता है, जिसकी वजह से वो बेसमेंट के अंदर जाता है। वहां अंदर जाते ही वो देखता है कि एक बड़े से पिंजरे के अंदर एक लड़की को कैद किया हुआ है। वो सिक्योरिटी गार्ड को देखती है और उससे उसकी हेल्प करने के लिए बोलती है। सिक्योरिटी गार्ड उस पिंजरे का ताला तोड़ने की कोशिश कर रहा होता है, तभी वहां पर पीछे से Seth वापस आ जाता है और हॉली उसको देख लेती है। हॉली उसको इशारा करती है कि चुपके से तुम उसे पीछे से अटैक करो। वो हॉली की बात मान लेता है क्योंकि उसका सीक्रेट भी लीक हो जाता। वो अपने दोस्त के ऊपर ही हमला कर देता है, जिसकी वजह से वो जमीन पे गिर जाता है। इसके बाद हॉली उसे एक बड़ा सा ब्रिक ब्लॉक उठाने के लिए बोलती है और उसका सर तोड़ने के लिए कहती है। Seth थोड़ा सा घबराता है, लेकिन वो अपने ही दोस्त का उस ब्लॉक से सर चकनाचूर कर देता है, जिसकी वजह से उसकी वहां पर डेथ हो जाती है। इसके बाद Seth अपने ही फ्रेंड की जान लेने के बाद घबरा जाता है, लेकिन ये देखने के बाद हॉली उसे ऐसे बहुत सारे तरीके बताना शुरू कर देती है जिसकी वजह से वो अपने ही दोस्त की लाश को ठिकाने लगा सकता था और साथ में पुलिस से भी बच सकता था। जैसे जैसे हॉली उससे कहती है, Seth वैसा ही करना शुरू कर देता है। वो अपने ही फ्रेंड की बॉडी के छोटे छोटे टुकड़े करके कुत्तों को खिला देता है, जिसकी वजह से उसकी पूरी बॉडी गायब हो जाती है। इस इंसिडेंट के बाद सिक्योरिटी गार्ड को पुलिस ढूंढना शुरू कर देती है और वो नैथ से भी पूछताछ करना शुरू कर देते हैं। पुलिस वाला नैथ से कहता है कि मेरी नजर तुम पर हमेशा बनी रहेगी, जिसे सुनने के बाद नैथ के चेहरे पर पसीने आ जाते हैं। इसके बाद वो वापस से हॉली के पास आता है, जहां पर हॉली उससे फिर से फ्लर्ट करना शुरू कर देती है, बड़ी मीठी मीठी बातें करना शुरू कर देती है। हॉली उससे कहती है कि तुम मुझसे जरा सा भी प्यार नहीं करते, अगर तुम मुझसे थोड़ा सा भी प्यार करते तो तुम मुझे इस तरह इस पिंजरे के अंदर बिल्कुल भी नहीं रखते। लेकिन Seth कहता है कि मैं तुमसे बहुत ज्यादा प्यार करता हूँ। Seth की ये बात सुनने के बाद हॉली उससे उसकी एक उंगली मांगती है, जिसे सुनने के बाद Seth बहुत ज्यादा हैरान हो जाता है। लेकिन Seth तो उससे बहुत ज्यादा प्यार करता था, जिसकी वजह से वो अपनी उंगली काट देता है। वो दर्द से कराह रहा होता है और इसी बात का मौका उठाकर हॉली Seth का वो नाइफ उठा लेती है जिससे उसने अपनी उंगली काटी थी। वो उस चाकू को फौरन से अपने गले पे रख लेती है और वो नैथ से कहती है कि अगर तुम पिंजरा नहीं खोलोगे तो मैं अपने आप को यहीं पर मार डालूंगी, क्योंकि अब ये भी प्रूव हो चुका था कि नैथ उससे बहुत ज्यादा प्यार करता है, तो वो उसको मरने नहीं देना चाहता था। वो फौरन से पिंजरा खोल देता है। हॉली उस पिंजरे से निकल कर आती है और Seth को एक प्यारी सी किस देती है। इसके फौरन बाद हॉली नैथ का ही चाकू उसके गले पर चला देती है। इसके बाद हॉली वहां से चली जाती है। इसके बाद हम हॉली को उसके बॉयफ्रेंड के साथ देखते हैं और यहाँ पर हमें यह भी पता लगता है कि जो हॉली ने अपनी नोटबुक के अंदर फिक्शनल स्टोरीज लिखी थी वो भी पब्लिश हो चुकी है। साथ ही एरिक के फोन से हॉली को यह पता लग जाता है कि एरिक उसको अभी भी चीट कर रहा है। इसके बाद हॉली एरिक को मारने की सोचती है, लेकिन वो उसे नहीं मारती। वहां से निकलकर हॉली एक वेयर हाउस में जाती है जहां पर एक पिंजरा था और उस पिंजरे के अंदर हम एक आदमी को देखते हैं जो कि कोई और नहीं बल्कि Seth था, जो कि अब हॉली की कैद में था और एक बड़े से पिंजरे में था। Seth की हालत देखकर यह साफ जाहिर हो जाता है कि हॉली उसके ऊपर बहुत ज्यादा टॉर्चर करती है, वो म्यूटेट भी कर रहा है, उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट करती है, जिससे ये बात साफ जाहिर हो जाती है कि Seth ने हॉली से पंगा लेकर अपनी लाइफ की सबसे बड़ी गलती की है। Seth उससे अपनी जान की भीख मांग रहा होता है और मूवी का यहीं पर दी एंड हो जाता है। दोस्तों अगर आपको ये फिल्म पसंद आई तो इसको लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और नेक्स्ट मूवी explanation आप कौन सी चाहते हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक केयर।